इंडिया पावर न्यूज पर इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है सरावी बेते से परिसान होकर प्लित महिला ने चौकी प्रवारी से लगाई न्याय की गुहार लखनाउ से सके जनपत बारा बांकी से बड़ी खबर सामने आ रही है आपको पताते चला कि प्लित महिला ने बेटे से तंगा कर बेटे के खिलाप बारिन बाग्चों की प्रवारी से लगाई न्याय की गुहार प्राप्त जानकारी के अंसार मामला स्तासिल राम सने घाट की बीकास खंड पूरे डलाई के निकट पूरे तीवारी का उता है जहां पर सार्थनी बिजय लच्छनी पत्नी श्वरगी जगनाज सिंग ग्राम सबाब पूरे तिवारी मजरे खुटवली थाना टिकैत नगर की निवाशनी है जिसमें पिडित महिला का लड़का बवलू सिंग पुत्र जगनाज सिंग जो काफी दबंगा है अपने साथियों मंसा पुत्र ननकाउ उलोनिया, रंजीत पुत्र गुलाम आथीष, पुत्र मीलान वदीपु सिंग, पुत्र ननकाउ सिंग के साथ मिलकर पिडित महिला को सराब के नसे में बद्दी बद्दी गालियां देता है वारो जाना मारता पीड़ता है घर की सब दोलग देजकर सराब पीता है और गाउं में आतंग मचाता है पीता ने जब इसकी सूचना डायल हंड्रेड को देती थी तो दवंग बेटा पुलिस के आते ही गाउं छोड़कर भाग जाता था वही बार बार सराबी बेटे की हरकतों से परेशान होकर महीला ने बारिन बाग चोखी प्रभारी देवंदर नाद मिस्त्रा को लिखित तारीर देकर दवंग बेटे के उपर कड़ी से कड़ी कारेवारी करके जेल भेजने की मांग की है चोखी प्रभारी ने दरिया दिली दिखाते हुए पिडित महीला को दवंग बेटे के उपर कारेवाई करने का आस्वासंदिया बारा बांकी से इंडिया पॉर्ण न्यूज के लिए दिलिप कुमार की रिपोर्ट अबिखल हुए कौन से गां है क्या मामला है नट कर मुआ मocrमाता है दारु पीता है रह वाले साथ दे रहें मारता है किस बात को लिए की लडला है आपको कुछ नहीं वा दारू पीता है वामाता है अच्छा आये दिन इसकी आपने शिकायत किया कहीं कौन से चोकी में वहां से क्या कालवाही हुई विद्ध कालवाही हुई उससे आप संतुष्ठ हैं कोई दिक्कत तो नहीं है